सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 37, जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के इतिहास विषय से, जिसकी पाठ्यपुस्तक का नाम है हमारे अतीत भाग एक। और आज इसमें हम अध्याय तीन आरंभिक नगर के बारे में समझेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। आरंभिक नगर, जैसे कि नाम से ही समझ में आता है, यानी आरंभ में जब शुरुआत हुई नगरों की, तब के आरंभिक नगर। तो देखते हैं आज इसके बारे में क्या बताया गया है। सबसे पहले एक शब्द आ रहा है हड़प्पा, जो कि शायद आपने कहीं ना कहीं सुना होगा। अभी आगे एक और शब्द बताऊंगा, अभी कुछ टाइम पहले तो उस पर एक फिल्म भी आई थी, उसका नाम था मोहनजोदाड़ो। कुछ याद आया? एक फिल्म आई थी, हाँ, हम उसी की बात कर रहे हैं, हड़प्पा संस्कृति और मोहनजोदाड़ो की। हड़प्पा संस्कृति भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है। सभ्यता से मतलब समझते हैं कि जब इंसान बिल्कुल सभ्य तरीके से एक जगह पर आके रहने लग गया, खेती-बाड़ी करने लग गया, उन सबको हम बोलते हैं सभ्यता। इससे पहले तक तो जो इंसान था वो आदि मानव था, आदि मानव की जिंदगी जी रहा था। लेकिन जब वो बसकर एक जगह बसकर रह गया, वहां पर उसने खेती-बाड़ी करनी शुरू की, अपना सब कुछ वो वहीं पर करने लग गया, तो तब से हम उसको बोलते हैं सभ्यता। हड़प्पा शहर का अधिकांश भाग रेलवे लाइन निर्माण के कारण नष्ट हो गया। इन शहरों का निर्माण लगभग 4700 साल पहले हुआ था। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब प्रांतों में मिले हैं। इन सभी स्थलों से पुरातत्वविदों को अनोखी वस्तुएं मिली हैं, जैसे कि मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने थे, पत्थर के बाट, मुहरें, मन के तांबे के उपकरण, पत्थर के लंबे ब्लेड आदि। तो देखो, मैं आपको भारत के नक्शे में भी दिखाऊं, ये जो है मोहनजोदाड़ो जो इस समय का पाकिस्तान है, और ये सारा हमारा हिस्सा था। जो यहाँ पर चंदन हुडो है, धौलावीरा है, ये गुजरात का हिस्सा है जो आज आधुनिक समय में गुजरात है। धौलावीरा है, सुरकोतदी है, फिर गवरीवाला है, ये सब चीज़ें। और यहाँ पर सिंधु नदी जो कि आज भी बहती है, इसके किनारे किनारे ये सभ्यता विकसित हुई थी, इसलिए हम इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं और हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं। यहाँ पर ये नगर थे मोहनजोदाड़ो और ये सब।
फिर यहाँ जो नगर थे, उन नगरों की आखिर विशेषता क्या थी, चलिए इसके बारे में जानते हैं। इन नगरों में से कई को दो या उससे ज्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था, यानी कि बांटा गया था। प्राय पश्चिमी भाग छोटा होता था लेकिन ऊंचाई पर बना था, और पूर्वी हिस्सा बड़ा था लेकिन यह निचले इलाके में था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा है और निचले हिस्से को निचला शहर कहा है या निचला नगर कहा है। दोनों हिस्सों की चार दीवारियां पकी ईंटों की बनाई जाती थी, पकी हुई ईंटों की वो बनाई जाती थी, इसलिए बहुत मजबूत होती थी। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई थी। मिसाल के तौर पर मोहनजोदाड़ो में खास तालाब बनाया गया था, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा। शायद यहाँ विशिष्ट नागरिक विशिष्ट अवसरों पर या विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिले हैं, जहां संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े-बड़े भंडार गृह भी मिले हैं। भवन, नाले और सड़कें। इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिल के होते थे। याद रखिएगा, नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिल के होते थे। घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार होता था, यानी स्नानाघर होता था, और कुछ घरों में कुएं भी होते थे। तो ये सारी विशेषताएं नगर की विशेषताएं और घरों की विशेषताएं हमने समझी। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर पर। प्रश्न नंबर एक है कि हड़प्पा काल के नगरों का निर्माण कब किया गया था? देखिए, हड़प्पा शहरों का निर्माण लगभग 4700 साल पहले हुआ था। फिर दूसरा प्रश्न है कि हड़प्पा के नगरों के अवशेष किन स्थानों पर मिले हैं? तो हड़प्पा नगर के अवशेष आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब प्रांतों में मिले हैं। फिर तीसरा और आखिरी प्रश्न है कि हड़प्पा काल के नगर किन दो भागों में विभाजित होते थे? हड़प्पा काल के नगर को दो भागों में विभाजित किया गया था। एक भाग छोटा लेकिन ऊंचाई पर बना होता था, तो दूसरा नगर का जो दूसरा भाग था वो कहीं अधिक बड़ा था लेकिन नीचे बनाया गया था। ऊंचे भाग को दुर्ग और निचले भाग को निचला शहर का नाम दिया गया था। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो इसके लिए आप मास्क हमेशा लगा के रखें और जब भी संभव हो और जब भी उपलब्ध हो इसका टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।